अस्सलामुअलैकुम, welcome back to the new video. तो आज मैं अगेन आ गई हूँ आप सबके लिए एक बहुत ही mazedar वीडियो के साथ। आज मैं बनाने जा रही हूँ HUSAINABAD SPECIAL ANDAY WALA BURGER। Street food पर तो आपने बहुत ही ज़्यादा खाया होगा, तो अब हम बनाने जा रहे हैं घर पे। तो आप घर पर बनाएं, घर पर खाएं, मज़े करें और मज़े करवाएं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए आधा किलो चने की दाल, जिसको हमने एक घंटा पहले भिगो कर रख दिया था। Half K G chicken, 2 tablespoon ginger garlic paste, 1 teaspoon ज़ीरा पाउडर, 1 teaspoon crush pepper, 1 teaspoon salt, 1 teaspoon garam masala, 1 teaspoon red chilli powder, 1 tablespoon धनिया पाउडर और 1/4 टीस्पून हल्दी। अब हम ले लेंगे एक पॉट जिसमें दाल ऐड करेंगे पानी निकाल कर। इसके बाद हम इसमें चिकन भी ऊपर ऐसे ही ऐड कर देंगे, सारे स्पाइसेस ऐड कर देंगे, जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर देंगे और एक जग भर कर हम इसमें पानी ऐड करेंगे, ज़ीरा ऐड करेंगे 1 टीस्पून। इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और कवर कर देंगे जब तक कि दाल गल जाए। यहाँ देखिए हमारी दाल गल चुकी है। अब हम इसमें से चिकन को निकाल देंगे और दाल को इसी में छोड़ देंगे 15 मिनट के लिए जब तक कि ये ठंडी हो जाए। दूसरी साइड पर हम ये देखिए हमारी जो चिकन है उसको हम कटिंग बोर्ड पर रख के इस तरीके से हल्का सा कट कर देंगे और अब हम इसको हाथों की मदद से इस तरह से हल्का सा चॉप कर लेंगे। फिर हमारे पास नेक्स्ट साइड पर है 5 अनियंस, एक कैबेज यानी कि गोभी, एक कक्यूम्बर यानी कि खीरा, एक कैरेट यानी कि गाजर, 10 स्मॉल ग्रीन चिली यानी कि छोटी हरी मिर्चें, 12 जिंजर क्लोव्स यानी कि लहसुन की कलियां, 1 कप फ्रेश कोरिएंडर यानी कि 1 कप धनिया, 1 कप फ्रेश पार्सले यानी कि 1 कप पुदीना। अब हम सब्जियों को इस तरीके से कट कर लेंगे। अगर आपके पास इस तरीके का कटिंग बोर्ड है तो आप ऐसे कट कर लें। देखिए हमें रिंग, हमें अनियन को रिंग्स में काटना है और गोभी को इस तरीके से बारीक बारीक सा, कक्यूम्बर को भी इसी तरीके से पतला पतला कट कर लेना है। ये देखिए रिंग्स में हमने अनियन जो कट किए हैं, अगर आप, अगर आपके पास नहीं है तो छुरी की मदद से आप बारीक सा काट लें। और हमने कैरेट को भी कद्दूकश कर लिया है। इसके बाद हम सारी जो हमारी, अ, वेजिटेबल्स हैं उसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। जैसे आपने देखा ही होगा streetfood पर बड़ी बड़ी सी स्टॉल्स लगी हुई होती हैं जिसमें बाउल्स पड़े होते हैं वेजिटेबल्स के, तो इस तरीके से मिक्स होती हैं वो, तो ऐसे ही मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम चॉपर लेंगे जिसमें 2 से 3 हरी मिर्च ऐड करेंगे, थोड़े से धनिया और थोड़े से पुदीना ऐड करेंगे, बाकी हम चटनी के लिए बचा लेंगे। इसके बाद हम इसमें दाल ऐड कर देंगे और इसको अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे।
और दाल ऐड करेंगे और इसको अगेन अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। और यहाँ देखिए हमारी सारी दाल अच्छी तरीके से ग्राइंड हो चुकी है। अब हम इसमें चिकन ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद आप इसका नमक चेक कर लें, अगर आपको कम लगे तो ऊपर से ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम कबाब बनाएंगे। आपको हम एक ही साइज़ के बनाने का कबाब का तरीका बताते हैं। ये कोई भी आप एक कैप ले लें बॉटल का कोई भी, उसके ऊपर शॉपर चढ़ा लें और इस तरीके से बैटर को उसमें प्रेस करें। ये देखिए आपके कबाब एक ही साइज़ के रेडी हो जाएंगे। कबाब निकालने के बाद आप हाथों की मदद से इस तरीके से सेट कर लें और ऐसे ही सारे कबाब बना लें। इसके बाद हम ग्राइंडर लेंगे जिसमें दो तीन हरी मिर्चें, बचा हुआ धनिया पुदीना और छः से सात लहसुन की कलियाँ ऐड करके उसको अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। ये देखें इस तरीके से ग्राइंड कर लें और यहाँ हमारी रेडी हो चुकी है रायता मसाला। इसके बाद हम इसी में दही ऐड करेंगे और ग्राइंडर में सिर्फ एक पुश करेंगे, यानी कि सिर्फ हल्का सा ग्राइंड करेंगे, ज़्यादा करेंगे तो ये पानी जैसी हो जाएगी। यहाँ देखिए हमारा रायता भी रेडी हो गया है। अब हम इसमें सारा मसाला ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम जाते हैं कबाब की तरफ। तो सबसे पहले हम दो अंडे ले लेंगे और उसको इस तरीके से उसकी सफ़ेदी और जर्दी अलग कर लेंगे। बहुत ही इजी तरीका है, आप इस तरीके से अलग कर लें, आराम से अलग हो जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। ये देखें अब हम इसको अच्छी तरीके से बीट कर लेंगे। बहुत ही अच्छी तरीके से बीट करना है और इसका हमने एक झाग वाला फॉर्म बना लेना है। ये देखें इस तरीके से, देखिए कितना अच्छे तरीके से बीट हो गया है। हमें बिल्कुल ही स्पीड में इसको बीट करना है, बहुत ही अच्छी तरीके से ये बीट हो जाएगा। दो तीन मिनट तक हम लगातार इसको बीट करते रहेंगे और फिर हम इसमें एग यॉक ऐड कर देंगे और इसको अगेन अच्छी तरीके से बीट कर लेंगे। बहुत ही अच्छे तरीके से हमें बीट करना है। और यहाँ देखिए कितनी अच्छी तरीके से ये रेडी हो गया। अब हम इसमें कबाब डिप करेंगे और इसको फ्राई पैन में फ्राई करेंगे। फ्राई पैन में हमने फ्राई करने जितना ही ऑयल ऐड किया है, फोर से फाइव टेबल स्पून। और इसके बाद हम इसको ऐसे ही सारे कबाब फ्राई करेंगे। देखिए हल्का सा कलर ब्राउन करना है हमें, ज़्यादा नहीं करना है। देखिए लग रहे हैं ना street food स्टाइल कबाब। अब हम इसी तवे में बर्गर को सेक लेंगे और इसके बाद हम कबाब रखेंगे, फिर वो रायते वाली चटनी सैलेड ऐड करेंगे। और इसमें ये हमने कॉम्बो चटनी जो पहले बर्गर में बनाई थी वही चटनी आप वहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद हम इसको हल्का सा सेक लेंगे और फिर हम इसमें ऊपर से केचप ऐड करेंगे। थोड़ी सी बिल्कुल केचप ऐड करनी है और अब हम इसको साइड पर रखेंगे। एक अंडा फेंट कर नॉर्मली बना लेंगे इस तरीके से।
और यहाँ देखिए हमारा अंडा बन चुका है। अब हम इसके फोर पीसेस कर लेंगे और इस तरीके से बर्गर में ऐड कर देंगे। और यहाँ देखिए हमारा मज़ेदार सा street food style burger ready हो चुका है। देखा कितनी इजी और मज़ेदार रेसिपी थी ये। उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसी ही झटपट मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।